आईए अन्बोक्सिंग देख लेते हैं DBX कमपनी के ड्राइव रेक पी ए टू का और यह DBX कमपनी का है Digital Loudspeaker Management System है यह Harman Group का DBX कमपनी का है और उसको हम फटफट से घोलते हैं और देखते हैं क्या कुछ मिलता है इसके साथ में और सबसे पहले तो लीड मिलती है Power Cable सायद थ्री पिन वाला Power Cable है यह वो स्वारी टू पिन वाला Power Cable है कुछ इस तरीके का मिलता है Build Quality अच्छी है वायर की एकदमी 3rd Class नहीं है बहुत अच्छा है और अब हमारा जो है Loudspeaker Management System इसको भी देख लेते हैं और यह User Manual और यह कुछ नाटवर्ट मिलते हैं Mount Track वगरा करने के लिए अगर आप करना चाहें तो कर सकते हैं और किनारी के लिए का थर्मा को लटाते हैं और देखते हैं कैसा है हमारे यह DBX का Loudspeaker Management System Rack Drive Rack 2 पहले वान आता था अभी 2 आने लगा है फुल यह Digital है Drive Rack PA 2 और यहां से Mic का Input है एक और जो गोल वाल बटन है उसे Set करने का Option दिया गया है और पीछे कहसे तक कुछ ऐसा है आप इससे Internet भी Connect कर सकते हैं High, Mid, Low सब दिया गया है और इसके MRP कुछ एक लाख पांच जार बार रुपर दी गई है Inclusive All Tax तो थोड़ा बार डिस्काउंट आप मांग सकते हैं और यह कुछ सामने से आपको एक बार दिखा देता हूं Mic Input है यह Display है यह Display का Select करने के लिए Volume है Wizard का Option है Recall Store Utility और यह Instant Access का Option है Input यहां दिखाएगा Output यहां दिखाएगा A Drive Rack पी यहां लिखा गया है और इसको आप Mount Track भी कर सकते हैं Speaker Management System और यह पीछे का हिस्सा है Power Cable के लिए यह Internet का Cable लगा सकते हैं यह USB वाला जो Cable होता है वो लगा सकते हैं और High दो दिया गया है Mid दो दिया गया है Output में और Low दो दिया गया है और देख सकते हैं आप Input में भी दो दिया गया है Left और Right और DB भी Select कर सकते हैं और इसको हम Power के बल लगा लिए हैं और इसको On करके देख लेते हैं कुछ ऐसा लिखा रहा है DBX PA2 और यहां से कुछ Select होता है पर अपने को समझ में नहीं आया और सिस्टम भी अवलेबल नहीं था तो हमने टेस्ट नहीं किया तो यह था Unboxing DBX कंपनी के ड्राइव रैक PA2 का आज की उटे कितना ही बाई फिर मिलंग दोस्तों